इस कहानी की शुरुआत में हम 11 बुद्धिस्ट योद्धाओं के सामने खड़े प्रसिद्ध सामुराई वॉरियर मियामोटो मुसाशी को देखते हैं और अब देखते ही देखते बुद्धिस्ट योद्धा मुसाशी पर हमला करना स्टार्ट कर देते हैं और वहां पर उनके बीच में एक खतरनाक फाइट होने लगती है। लेकिन सारे बुद्धिस्ट योद्धा एक साथ मिलकर भी मुसाशी का सामना नहीं कर पाते और मुसाशी अकेले ही उन सभी को डिफीट कर देते हैं। उन बुद्धिस्ट योद्धाओं को हराने के बाद मुसाशी बुद्धिस्ट मास्टर से पूछते हैं कि एक योद्धा के बदले तीन दिन, यानी कि पूरे 33 दिनों के लिए मुझे वो चीज मिलने वाली है। दरअसल मुसाशी बुद्धिस्ट मास्टर के पास एक खास चीज को हासिल करने के लिए आए थे, लेकिन उस चीज को हासिल करने से पहले मुसाशी को उन बुद्धिस्ट योद्धाओं से लड़कर अपनी योग्यता साबित करनी थी। अब क्योंकि मुसाशी ने उन बुद्धिस्ट योद्धाओं को हराकर ये साबित कर दिया था कि वो उस चीज का इस्तेमाल करने योग्य है, इसलिए मॉन्क मास्टर एक अंधेरे कमरे में जाकर एक बॉक्स के सामने बैठकर कुछ मंत्रों का जाप करते हैं, जिससे अगले ही पल कमरे में जल रही कैंडल बुझ जाती है। मॉन्क मास्टर इसके बाद उस।